तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त Sanjay singhania। आज आपके लिए बहुत ही स्पेशल से भी स्पेशल पूड़िया आलू लेके आया हूं। तो आप देख सकते हैं कितनी इंटरेस्टिंग ये हमारी आलू की सब्ज़ी बनी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये हमने रख दिया है कढ़ाई, इसमें हमने डाला देसी घी। उसके बाद इसमें हमने ऐड किया जीरा। जीरा के बाद हमने इसमें थोड़ा ऐड किया हींग। फिर हमारी हरी मिर्च डाल दिया हमने, और इसके बाद कटा हुआ जिंजर। इसको बस दो सेकंड के लिए हम रोस्ट करेंगे। फिर उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कटे हुए टमाटो, और इसमें हम प्याज बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमारा ये मॉर्निंग ब्रेकफास्ट है, इसलिए बिल्कुल लाइट रखेंगे। तो दोस्तों वीडियो पूरा अंत तक देखें। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम स्वाद अनुसार नमक, टीस्पून हल्दी, और ये हमने लाल मिर्च डाल दिया टीस्पून, और ये घर का बनाया हुआ गरम मसाला। अब कलर वास्ते इसमें हमने ऐड किया देगी मिर्च, तो देगी मिर्च ज़रूर आपने ऐड करना है। उसके बाद इसमें ऐड किया है हम टीस्पून जीरा पाउडर। अब इन मसालों को हम पाँच मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, तब तक हमारा टमाटर भी पक जाएगा। थोड़ा सा पानी इसलिए ऐड किया ताकि हमारा मसाला जले नहीं, तो आप भी थोड़ा ऐड करें, ज़्यादा नहीं ऐड करना। तो आप देख सकते हैं हमारा टमाटर गल चुका है। तो ये हमारे बॉयल पोटैटो हैं। इनकी खास बात यह है कि इनको हमने हाथ से मैश किया था। तो इसके बाद हमने कसूरी मेथी इसमें ऐड किया और कोरिएंडर। तो इस तरीके से आप और पानी डाल के इसको हमने पाँच मिनट के लिए ढक दिया था, ये देख सकते हैं आप। और ये हमारी आलू की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुकी है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा है। तो आप भी इसी तरीके से घर पे बनाएं। तो चलिए अब इसको हम एक सर्विसिंग बाउल में निकाल लेंगे। तो इसमें हमने लास्ट में ऐड किया है बटर। तो बटर तो ज़रूरी डालना है अगर अच्छा टेस्ट लेना है। तो ये हमारा सर्विसिंग बाउल है, हमने इसमें निकाल लिया है अच्छे तरीके से। तो तो हमारी आलू की भाजी जो है बनकर रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे गार्निशिंग के लिए कोरिएंडर और फिर ऐड करेंगे थोड़ा सा हम इसमें बटर, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छी रहेगी और बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये वीडियो। तो तो सब्ज़ी तो हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब सबसे पहले हम पालक का आटा गूंदते हैं। ये हमारा एक कटोरी आटा है। अब इसमें हम आधी कटोरी सूजी डालेंगे। ये हमारी आधी कटोरी सूजी हो गई। दोस्तों वीडियो पूरा अंत तक देखें। और ये हमारी है बेकिंग पाउडर, आप ज़रूर ऐड करें तभी आपकी पूड़ी बिल्कुल फूली फूली होगी। तो ये नमक, तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और इसमें हमने थोड़ा सा ऐड किया था ऑयल। तो अब ये हमारा पालक का पेस्ट है, ये हमारा पालक का आटा रेडी हो चुका है। तो अब हम दूसरा ऐड बनाने जा रहे हैं आटा beetroot का, यानी चुकंदर। सेम प्रोसेस ये भी है, इसी तरह की जो आइटम उसमें ऐड किया था वही इसमें ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं ये भी हमारा आटा बनकर रेडी है। तो इस तरीके से चाकू की मदद से आप इनका कटिंग कर लें। उसके बाद छोटे-छोटे पेड़े बनाकर रख लें और ये पेड़े पंद्रह मिनट के लिए बना के रख दें। इससे क्या होगा, हमारी पूड़ी बहुत अच्छी फूली फूली निकलेगी। इस तरीके से ऑयल लगा के रखें ताकि हमारा आटा सूखे ना। तो चलिए हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इनको हम बेल के, और तेल हमारा बिल्कुल गर्म होना चाहिए तभी हमारे फूलेंगे। ये देख सकते हैं हमारा पालक का पूरी है और ये हमारा चुकंदर का पूड़ी। तो दोस्तों आज था संडे, तो हमने सोचा कि संडे को आज यही बनाया जाए और आपके साथ शेयर करें ताकि आप भी इसी तरह से घर पे बनाएं। तो इस तरीके से आप ऊपर से तेल डालें। तो दोस्तों हमारा फाइनली ये बनकर रेडी हो गया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।